नमस्कार फ्रेंड्स, Pratiksha'z kitchen world में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए फ्रेंड्स, आज हम जानते हैं microwave में चाय कैसे बनाई जाती है। तो यहाँ पे मैंने ली है microwave सेफ बॉल। हमें प्लास्टिक के बॉल का यहाँ पे इस्तेमाल नहीं करना है। दो कप चाय बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक कप दूध और एक कप पानी। इसमें अब मैं ऐड करूँगी चीनी। तो दो चम्मच चीनी मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ और इसी के साथ मैं डाल दूँगी डेढ़ चम्मच चाय पत्ती और अदरक भी यहाँ पे ऐड कर दूँगी। आप अगर चाय का मसाला इस्तेमाल करते हो तो वो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो देखिए, अब हमें इसे microwave मोड पे करना है। तो अभी आप देख सकते हो कि चाय के लिए जो क्वांटिटी है वो काफ़ी कम है और बाउल थोड़ा बड़ा है, ताकि चाय उफन के बाहर ना आ जाए, इसलिए हमने बड़े बाउल का इस्तेमाल किया है। तो हम डेढ़ मिनट के लिए पहले इसे चला लेंगे और डेढ़ मिनट कंप्लीट होने के बाद में दोबारा से डेढ़ मिनट में चलाऊंगी, यानी कि तीन मिनट मुझे लगेंगे चाय बनाने के लिए। तो देखिए, ये चाय बनके तैयार हो चुकी है। तो अभी ये ऊपर ठंडी होने के कारण मैंने हाथों से पकड़ी है, पहले मैंने चेक कर लिया था तो ये ऊपर से ठंडा है, इसलिए मैंने इसे हाथों से इस तरीके से उठा लिया है। Microwave से अगर कोई बर्तन निकाल रहे हो तो ग्लव्स का या किचन की टॉवल का इस्तेमाल करें। और देखिए, हमारी परफेक्ट चाय बनके तैयार हो चुकी है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।